ऑडियंस बहुत सारे लोग अभी तक अटके हुए हैं आयरन मैन के रिटर्न पे।
हाँ अभी भी अभी भी।
अभी तक अटके हुए हैं।
नहीं ये तो
मैं मैं इतना वो हैरान होता हूँ कि ये लोग न्यू एवेंजर्स भी तो ठीक से नहीं दिखा रहे फिर।
हम्म।
अभी तक
अब टाइम
आ, क्या कहते हैं माइटी
नहीं हुआ है।
यंग
देना पड़ेगा।
माइटी
हाँ।
अवेंजर्स दिखा रहे हैं ये लोग।
थॉर माइटी थॉर को जिस मूवी में इंट्रोड्यूस किया उसी मूवी में उसको गेट ऑफ़ वैल्हाला पे ले आए। ठीक है?
हाँ।
हाँ।
अब अगर तुमने ऐसा कर दिया तो भाई माइटी थॉर न्यू एवेंजर्स का पार्ट थी। बहुत
हाँ।
हाँ अब नहीं है।
लंबे टाइम तक माइटी थॉर रही है न्यू एवेंजर्स का पार्ट तो उसको क्यों नहीं दिखाया न्यू एवेंजर्स में?
अच्छा खासा।
ठीक है?
टॉपिक ही ख़त्म कर दिया।
अरे अब तो ये लोग सीधे ये लोग तो सीधे अब वेरिएंट्स का कॉन्सेप्ट ले आए हैं तो वेरिएंट्स ला ला के घुसाएँगे कहीं से भी।
हाँ वो मल्टीवर्स सागा के चक्कर में ये हो रहा है कि मतलब तुम न्यू एवेंजर्स में फिर दिखाने को बचा ही क्या तुम पे, तुम ये बता दो।
हाँ हाँ। अब मैं तो मैं तो अभी कुछ दिन पहले ही ट्वीट किया था कि भाई अभी अच्छा मौका है उस कैरेक्टर को लाओ क्या नाम था उस बंदे का? अरे जो आयरन मैन थ्री वाला
हाँ।
हार्ली हार्ली
बच्चा हाँ हार्ली कीनर।
हाँ हाँ वो हार्ली हार्ली।
हम्म।
हाँ उस बंदे को लाओ अब उसके उसका कुछ यूज़ करो कि ऑडियंस को थोड़ा होप मिले।
हम्म हम्म, हाँ।
क्योंकि क्लोजेस्ट टू देखो टोनी स्टार्क का फैंडम नहीं खत्म होने वाला है।
नहीं नहीं। नहीं होगा।
एक तो एक तो YouTubers
बहुत फैंस है और closest to Tony Stark कोई बचा है ना तो एक स्पाइडरमैन है जो कि भाई कॉन्फ्लिक्टेड चल रहा है सोनी marvel अब क्या होगा उसका नो आइडिया तो उसके बाद कोई बचता है तो वो हार्ली किनर का कैरेक्टर है और कोई नहीं है।
हम्म। वो तो है।
एक तो देखो यूट्यूबर्स आए दिन वीडियो बना देते हैं आयरन मैन रिटर्न तो मतलब उम्मीदें तो जगा के ही रखते हैं ऑडियंस के अंदर।
और और उस पे व्यूज़ भी अच्छे मिलते हैं।
मैं नहीं बनाया कभी।
हाँ।
लोगों को लगता है कि हाँ यार कुछ क्या पता आज वीडियो में कुछ बता दिया हो कि सच में कुछ रिटर्न हो रहा हो ये भगवान।
मैंने तो नहीं बनाया कभी।
वही वही।
मैंने मैंने भी नहीं बनाया शायद कभी इस चीज़।
मैं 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 तो जो अपडेट आती है वही बनाता हूँ भाई। अभी कैप्टन अमेरिका को लेकर चल रही थी तो उस पर दिया था मैंने अपडेट।
हालाँकि मैं चाह मैं चाहूँगा एआई अगर आ जाए रॉबर्ट डाउनी जूनियर तो
अभी
हाँ
कितना अच्छा है मतलब
रॉबर्ट डॉनी जूनियर
भाई भाई।
का
का एआई तो सब चाहते हैं वो
हाँ
हाँ
है भी आयरन हार्ट
हाँ।
हाँ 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 हाँ।
की स्टोरी लाइन में इजीली इंक्लूड कर सकते हैं।
हाँ।
और एक
आराम से हो सकता
वो बहुत
तरह से
है।
बड़ी बात होगी ऑडियंस के लिए, वो भी बहुत बहुत कुछ होगा।
हाँ बट वही है ना कि आरडीजे आरडीजे रहेंगे कि नहीं रहेंगे।
मैं ये कह रहा हूँ क्योंकि जो वॉइस ओवर वाला काम होता है ना ये उस, उसके एग्जांपल से लेते हैं ना अपन ये जो विजन का जो
हाँ वो बहुत बड़ी बात।
हम्म हम्म हम्म।
कैरेक्टर है तो वो बंदा पहले वॉइस ओवर देता था जार्विस का
हाँ।
हाँ हाँ अब
ठीक है? और वो बताता था कि भाई मेरा बहुत छोटा सा काम होता था मेरे को एक दो दिन जाना होता था वॉइस ओवर देना होता मेरा काम हो जाता था।
उनको ये भी नहीं पता होता था कि वो एग्जैक्टली क्या स्टोरी चल रही है
हम्म हम्म हम्म।
हाँ हाँ हाँ।
हाँ।
एमसीयू क्या है नहीं पता था
हाँ।
ठीक
उनको।
नहीं नहीं पता था।
है?
हम्म।
तो अगर अगर उसी चीज़ को रिवर्स कर लो कि अब वो बंदा कहता है यार मेरा काम बढ़ा दिया इतना सारा और ये कर दिया।
<laughs> हाँ।
तो वही चीज़ उल्टा कर दो कि पहले टोनी स्टार्क का इतना काम था ऑन स्क्रीन अब लो उसका काम खत्म थोड़ा कम ही कर दिया है रॉबर्ट डाउनी जूनियर का काम कि वो दो दिन आए अपना वॉइस ओवर दे चले जाए।
अरे तो are depend अब वही ना कि आरडीजे आरडीजे का क्या रहता है।
नहीं आरडीजे
ये साला जेरी साइनफील्ड ये सब काम करवा रहा है वुल्वरीन लोग ह्यूज जैकमैन को बोला कि ये टाइम है अब तुम्हें अपना अपनी लेगेसी को एक एंड करने का और ह्यूज जैकमैन ने छोड़ दिया वुल्वरीन।
हाँ।
तो रॉबर्ट डाउनी जूनियर को सजेस्ट किया कि अब ये टाइम है अपने आर्मर को रख देने का।
छोड़ दिया वो तो।
रॉबर्ट डाउनी जूनियर कोई बंद करवाओ जेरी साइनफील्ड से मिलना सबका ठीक है? ये घटिया सजेशन उस बंदे ने उस बंदे ने खुद साइनफील्ड रोक दिया था एकदम वो
संगत संगत खराब है इन लोगों की।
हाँ।
सीज़न कौन से सीज़न पे लास्ट सीज़न पे?
हाँ।
हे भगवान क्या है? मतलब किस क्यों? चाहिए कि मुझे लगता है कि अब एंड हो जाना चाहिए।
वो है ना
नहीं मेरे को लग मेरे को मेरे को लगता है कि टोनी स्टार्क का एंडिंग परफेक्ट था,
हाँ।
एंडिंग एंडिंग परफेक्ट था, वो बात ठीक है, लेकिन बात ये है ना कि एक ऐसे लेके चलो कि कॉमिक बुक जो पढ़ते हैं ना, उनके लिए कैरेक्टर बहुत लंबे टाइम तक नहीं मरते।
जैसा दिखाया है। हाँ। हम्म हम्म। हाँ वो तो है, वो
समझ रहे हो?
मरते भी है तो वापस
और
मर के भी जिंदा हाँ।
आ जाते हैं।
और कई सारी आइकॉनिक स्टोरीज होती है जो उन कैरेक्टर्स के साथ जो जुड़ी होती है और वो फैंस जब तक नहीं देखते तब तक लगता है कि बहुत कुछ अधूरा है यहाँ पे।
साथ देखना पड़ देखना चाहते हैं फैंस हाँ हाँ।
अब आयरन मैन को चलो ठीक है, तीन मूवी आई सिविल वॉर में हमने देखा और इन्फिनिटी वॉर एंड गेम सारी देखी और उस, वो वो चीज़ खत्म हो गई, ठीक है।
हम्म। हाँ।
एक नॉर्मल ऑडियंस के पर्सपेक्टिव से ठीक है, वो कहानी पूरी हो चुकी है।
हम्म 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 हम्म
गुड सिनेमैटिक यूनिवर्स के हिसाब से भी सेंस बनता है, लेकिन बात यह है कि फिर उन फैंस पे ध्यान देना चाहिए कि जो बैठे हुए हैं कि अभी बहुत सारी स्टोरीज देखनी है और वो
हम्म।
हम्म।
अरे तो अ- अरे तो अब तो एक ही ऑप्शन बचता है भाई वेरिएंट लो वो स्टोरी स्टोरी लाइन दिखाओ।
स्टोरीज कहाँ देखने को मिलेगी अब।
लेकिन फिर वहां पे वही आ जाता है कि भाई कोई किसी और एक्टर को एक्सेप्ट नहीं करेगा कोई ऑडियंस।
नहीं।
तुम खुद सोचो वुल्वरिन की कास्टिंग कितनी मुश्किल होगी इन लोगों के लिए।
हिसाब से ज़्यादा।
बहुत हार्ड है भाई जो एक्टर आएगा ना उस पर इतना प्रेशर रहेगा कि वो एक्टिंग नहीं कर पाएगा।
अरे अपना वो सोचो ना वो डैनियल रेडक्लिफ को लोगों ने इतना ट्रोल किया कि बंदे को आकर के बोलना बोल दिया कि जा मेरे को प्ले नहीं करना है रोल आगे। सोचो मतलब उसने खाली हिंट दिया था मस्ती कर रहा था।
और डैनियल रैडक्लिफ बहुत सही लगता है यार।
वही ना बंदा मस्ती कर रहा था लोगों ने उसको एकदम इतने बोलते ना गिरे हुए लेवल पर जाकर ट्रोल किया
हाँ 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 हाँ।
वो देखा था किसी ने उसका अ, एक आर्ट बनाया था डैनियल रेडक्लिफ का वुल्वरीन के रोल में अ, किसी ने क्या कहते हैं ना
ना हाइट ये वो।
हम्म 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 हम्म
हाँ।
मैंने हाँ मैंने उसका देखा यार, उसको मेरे को बहुत सॉलिड लगा था ये वेनम
हम्म
का
वाला जो एक्टर है Tom Hardy
Tom Hardy.
Tom Hardy हाँ वो
हम्म,
उसका
उसका सि,
हाँ भाई
बहुत सॉलिड लगा था मेरे
सिगार के साथ
उसका तो बेस्ट है उसका
को।
बनाया था किसी ने
हाँ।
हाँ
हाँ हाँ हाँ हाँ हाँ
हाँ।
वो बंदा लगता है मस्त लगता है वो उसके अंदर।
वो बढ़िया था।
तो वही है कि एक्सपेक्टेशन बहुत ज्यादा रहेगा कोई भी अगर।
यहाँ तक कि कार्ल अर्बन है ना ये बिली बुचर वाला एक्टर कार्ल अर्बन इसका भी लोग
वो भी अच्छा
हाँ उसका भी।
कह रहे थे
हाँ।
वो भी है।
वो भाई उसका उसका लुक ही है भाई खतरनाक वाला।